नमस्कार दोस्तों, आप सभी का knowledge all about YouTube channel में स्वागत है। आज के इस वीडियो में आप सीखने वाले हैं कि आप अपने मोबाइल और पीसी के माध्यम से पैन कार्ड के लिए अप्लाई कैसे कर सकते हैं। इनकम टैक्स के द्वारा सुविधा प्रदान किया गया है कि यदि आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर जुड़ा है तो आप फ्री में पैन कार्ड प्राप्त कर सकते हैं। यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बगल वाले बेल आइकन को क्लिक करें। आपको ऐसे ही वीडियो हमारे चैनल पर देखने को मिलती रहेगी। अपने मोबाइल के सर्च बॉक्स में जाकर गूगल में सर्च करें इनकम टैक्स। उसके बाद आपको इनकम टैक्स डिपार्टमेंट का साइट सबसे टॉप में दिखाई देगा, ई फिलिंग होम पेज, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको इनकम टैक्स डिपार्टमेंट का e filling anywhere any time का इंटरफेस सामने दिखाई देगा। यहाँ पे आपको पैन कार्ड बनाने के लिए सेकेंड ऑप्शन क्विक लिंक्स लिंक्स के नीचे इंस्टेंट पैन थॉट आधार, इस पर क्लिक करना है सेकेंड ऑप्शन पे। सेकेंड ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपको जो है चार ऑप्शन दिखाई देगा, easy and paperless process, get PAN without दस minute, some value as physical PAN card, all you need and need is Aadhaar card and linked mobile number. तो इस तरह आपको यहाँ पे गेट न्यू पैन कार्ड पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको चार इंटरफेस दिखाई देगा। प्रथम में है एंटर आधार नंबर, उसके बाद validate O T P, validation Aadhaar details, validate email I D optional, get PAN card. इन चार प्रोसेस के द्वारा जो है आप, आप आपका जो है पैन कार्ड प्राप्त हो जाएगा। तो सबसे पहले please enter your Aadhaar number, यहाँ पे आपको आधार नंबर फिल करना है। उसके बाद कैप्चर कोड जो दिया हुआ है उस कैप्चर कोड को नीचे एंटर करना है। उसके बाद I confirm that पे क्लिक करना है। इसमें एक चीज़ ध्यान देने बात ध्यान देने योग्य बात है कि जिनका आधार कार्ड में मोबाइल नंबर जुड़ा है उनका ही यहाँ पे पैन कार्ड बन पाएगा। जिनका आधार में मोबाइल नंबर नहीं जुड़ा है उनका पैन कार्ड यहाँ पे नहीं बन पाएगा। आधार नंबर और कैप्चर कोड को एंटर करने के बाद जनरेट आधार ओ टी पी पे क्लिक करना है।
गेट आधार ओ टी पी पे क्लिक करने के बाद आपको वैलिडेट आधार ओ टी पी एवं कंटिन्यू का इंटरफेस दिखाई देगा, जिसमें आप यहां ओ टी पी डालकर I agree check box को एक्टिव करें। उसके बाद validate Aadhaar O T P and continue पे क्लिक करें। वैलिडेट आधार पे क्लिक करने के बाद आपको इस प्रकार का आपके आधार का इंटरफेस दिखाई देगा। उसमें आपको प्रोसेसेड टू ईमेल पर क्लिक करके जिनका ईमेल आईडी यहाँ पे अपडेट होगा आधार कार्ड में, उनके ईमेल आईडी पे यह पैन कार्ड प्राप्त हो जाएगा। जिनको अपने ईमेल आईडी पे प्राप्त हो करना होगा उनको यहाँ एंटर ओटीपी रिसीव्ड और ईमेल पे क्लिक करना होगा। यदि जिन्हें मोबाइल पे मोबाइल पे आने वाले ओटीपी के माध्यम से यदि करना होगा तो उस पर I do not skip this process and continue without validate email पे क्लिक करके सबमिट बटन पे क्लिक करना होगा। उसके बाद आपको यहाँ पे एक नॉलेजमेंट नंबर पेन रिक्वेस्ट का एक मैसेज शो करे। चेक स्टेटस पे क्लिक करने के बाद आपको Aadhaar number, captcha code enter करना है। उसके बाद सबमिट बटन पे क्लिक करना है। उसके बाद आपके पास एक ओ टी पी और जाएगा जिसे वैलिडेट ओ टी पी पे क्लिक करना है। उसके बाद view status and download PAN का आप इंटरफेस दिखाई देगा। वैलिडेट ओ टी पी करने के बाद आपको इस तरह देख सकते हैं कि यहाँ पे डाउनलोड पैन का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। इस पर क्लिक करके आप अपना पैन कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही यह जो पैन कार्ड रहता है वह पासवर्ड प्रोटेक्ट रहता है। इसमें आप देख सकते हैं कि यहाँ D D M A Y Y format में आपका जो डेट ऑफ बर्थ है उसे एंटर करना होता है। उसके बाद ही वो पी डी एफ आपका ओपन होगा। पासवर्ड एंटर करने के बाद आप यहाँ इस तरह का पैन कार्ड आपका दिखाई देगा, जो पेपरलेस रहता है। यह डाक के माध्यम से नहीं आता है। इसको सिर्फ आप बिना किसी शुल्क के ई फिलिंग पोर्टल से आप इसे आसानी से मात्र पाँच मिनट में ही प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों, एक बात और बताना चाहता हूं कि पैन कार्ड एक से अधिक ना बनाएं। पैन कार्ड सिर्फ एक बार बनता है। यदि उसमें आपका कोई त्रुटि हो तो उसे अपडेट कराएं। यदि आप एक से अधिक पैन कार्ड बना हो या बनवाते हैं तो उसमें आपका जुर्माना भी लग सकता है।
मोबाइल के माध्यम से पैन कार्ड को बनाने के लिए आप अपने मोबाइल के ब्राउज़र को ओपन करें। ब्राउज़र को ओपन करने के बाद आपको राइट साइड के टॉप में तीन डॉट दिखाई देगा, उस पर आप क्लिक करें। क्लिक करने के बाद जो है इस प्रकार का तीन डॉट डॉट बटन दिखाई देगा, इस पर क्लिक करें। क्लिक करने के बाद आपको जो है इस प्रकार का इंटरफेस दिखाई देगा। इस पर आपको डेस्कटॉप साइट को इनेबल करना है। इनेबल करने के बाद आप आसानी से ई फिलिंग पोर्टल पर जाकर अपना पैन कार्ड प्राप्त कर सकते हैं। तो इसी के साथ इस वीडियो में इतना ही। मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ। Thanks for watching. Channel को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you.